स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल diploma classes में। तो कैसे हैं आप लोग? तो उम्मीद करता हूं अच्छे ही होंगे। तो फाइनली आज का वीडियो वैसे लोग के लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है जो भी लोग 2022 में bcece का प्रवेश परीक्षा दे चुके हैं और रिजल्ट यानी रैंक कार्ड आ जाने के बाद बहुत दिनों से इस इंतज़ार में है कि उनका काउंसलिंग यानी bcece का काउंसलिंग कब से होगा। तो फाइनली इस वीडियो में हम आपके जितने भी डाउट से जितने भी कमेंट्स किए गए हमारे वीडियो के ऊपर कि सर बता दीजिए कि bcece का काउंसलिंग आखिर कब से शुरू होगा। तो अगर आप लोग इस वीडियो को अंत तक देख लेंगे तो आपको मालूम चल जाएगा कि bcece 2022 का जो काउंसलिंग है आखिर कब से शुरू होगा। bcece 2022 का काउंसलिंग आखिर कब से शुरू होगा, इसको जानने के लिए सबसे पहले आप सभी को अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना होगा और ओपन करके सर्च बार में सर्च करना होगा bcece। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे सर्च कर दिया गया है। अब आपको एक बार यहाँ पर क्लिक करना होगा और जैसे ही आप लोग क्लिक कीजिएगा तो आपके मोबाइल की स्क्रीन पे कुछ इस प्रकार से दिखेगा। क्या दिखेगा? bceceboard.bihar.gov.in। तो आपको क्या करना होगा, एक बार यहाँ पर क्लिक कर देना होगा और जैसे ही आप लोग यहाँ पर क्लिक कीजिएगा तो आपके मोबाइल के स्क्रीन पे कुछ इस प्रकार से दिखेगा, बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद और उसके नीचे लिखेगा Bihar combined entrance competitive examination board. तो हम यही इसमें आप सभी को बताने वाले हैं कि bcece 2022 का जो काउंसलिंग है आखिर कब से शुरू होगा। तो इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें। और जैसा कि आप सभी को मालूम होगा और मालूम नहीं होगा तो हम आप सभी को बता देते हैं, हमारे चैनल diploma classes के माध्यम से bcece से संबंधित जितनी भी जानकारियां होता है सबसे पहले और कम समय में और सटीक रूप से बताया जाता है। तो चलिए फाइनली आप सभी को बता दें कि जो आप लोग का काउंसलिंग है आखिर कब से होगा। तो सबसे पहले वैसे स्टूडेंट जो भी लोग यह जानना चाहते हैं कि कितना रैंक पर कौन सा ट्रेड मिलेगा, तो वे लोग telegram join कर ले, क्योंकि टेलीग्राम पे हम एक कट ऑफ को डाले हुए हैं। तो आप लोग उस कट ऑफ को देख करके यह जान सकते हैं कि आपके रैंक के अनुसार आपको कौन सा कॉलेज मिलेगा। चलिए तो बता दें जो आप लोग का काउंसलिंग है आखिर कब से शुरू होगा। तो इसके लिए हमको एक ऑफिशियल नोटिस पर जाना होगा। तो चलिए हम इसके ऑफिशियल नोटिस पर आ जाते हैं।
तो आप लोग अपने मोबाइल के स्क्रीन पर देख सकते हैं कि यह एक ऑफिशियल नोटिस है यूजीईएसी का। और देखिए, जब तक यूजीईएसी का सेकेंड राउंड का एडमिशन नहीं हो जाता तब तक आप लोग का जो काउंसलिंग है वो नहीं होगा। तो आप लोग बोलिएगा इसका एडमिशन आखिर कब से लेकर के कब तक होगा। तो यहाँ पे बताया गया है कि जो पहले एडमिशन था ये होने वाला था 30 सितंबर से लेकर के 2 अक्टूबर तक, लेकिन इसका जो डेट है अब आगे बढ़ा दिया गया है। अब ये जो डेट है 11 अक्टूबर से लेकर के 13 अक्टूबर तक हो गया है। और देखिए फाइनली जितने भी bcece के द्वारा एग्ज़ाम कराए जाते हैं सभी का काउंसलिंग हो चुका है, बस अब एक bcece बचा है। तो इसे क्लियर होता है कि जो आप लोगों का काउंसलिंग है यानी bcece 2022 का जो काउंसलिंग है ये 15 अक्टूबर के बाद से शुरू हो जाएगा। कब से? 15 अक्टूबर के बाद से शुरू हो जाएगा bcece 2022 का काउंसलिंग।